आज मैं आपको CHICKEN DO PYAJA बनाना बताऊँगी। इसके लिए हमने जो सामग्री ली है वो हम देख लेते हैं। मैंने गैस पे एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया, उसमें तेल डाल दिया। हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें आधा चम्मच जीरे का तड़का लगा दूँगी। हमारा जीरा तैयार हो गया है। मैंने एक किलो प्याज को कट करके ले लिया है, उसे हम इसमें डाल देंगे। मैंने अपने प्याज को भी डाल दिया है। अब हम इसे पलटी की हेल्प से चलाते हुए मिक्स करके पकाएँगे। मैंने यहाँ पे एक गांठ लहसुन छिल करके ले लिया है, पाँच छः हरी मिर्च और एक इंच अदरक ले लिया है। उसे हम मिक्सर जार में डाल के इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पे एक किलो चिकन ले लिया है, जिसे अच्छे तरीके से धुल करके साफ़ कर लिया है। अब मैं अपने चिकन को मैरिनेट कर लूँगी। इस तरीके से मैंने अपने लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अब मैं अपने चिकन पे अपने लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट जो बनाया था उसे डाल दूँगी। अब मैं इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दूँगी। अब मैं इसमें आधा चम्मच नमक डाल दूँगी। अब मैं इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दूँगी। अब हम इन सभी सामग्रियों को अच्छे तरीके से हाथों से मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें आधे कट किए हुए नींबू का रस डाल दूँगी। अब मैं अपने नींबू के रस को भी चिकन के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। मैंने अपने चिकन को अच्छे तरीके से मैरिनेट कर लिया है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट पे रख देंगे। मैंने गैस पे एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया, उसमें तेल डाल दिया गर्म होने के लिए। हमारा तेल गर्म हो गया है और हमारे चिकन को रखे हुए रेस्ट पे आधा घंटा हो चुका है। अब हम अपने मैरिनेटेड चिकन को इसमें डाल देंगे। अब हम इसे एक पलटे की हेल्प से चलाते हुए अच्छे तरीके से मिक्स करके पकाएँगे।
आप देख सकते हैं मेरा प्याज इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। मैंने यहाँ पे सभी खड़े मसाले ले लिए हैं। मैंने यहाँ पे छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, जावित्री, जायफल सभी खड़े मसाले ले लिए हैं और इसे ईमानदस्ते में इस तरीके से डाल दिया है। अब हम इस तरीके से इसे कूटते हुए इसका दरदरा पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। मैंने अपने चिकन को इस तरीके से लीड से ढक दिया था। अब हम इसे एक बार चला लेंगे अच्छे तरीके से। आप देख सकते हैं मेरे चिकन ने किस तरीके से पानी छोड़ दिया है। हम इसे फिर से लीड से ढक देंगे। मेरा प्याज अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट डाल दूँगी। अब मैं इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स करके पकाऊँगी। अब मैं इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी। इससे हमारे चिकन दो प्याज़े में बहुत अच्छा कलर आएगा। इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स करके अब पकाएँगे। मैंने अपने मसालों का इस तरीके से दरदरा पाउडर बना के तैयार कर लिया है। अब मैं अपने प्याज में एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दूँगी। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी। अब इन सभी सामग्रियों को अच्छी तरीके से मिक्स करके पकाएँगे। मेरा चिकन पक चुका है। अब मैं अपने इसे प्याज में डाल दूँगी। मैंने अपने चिकन को इस तरीके से प्याज में डाल दिया है। अब हम इसे अपने प्याज के साथ अच्छे तरीके से मिक्स करके पकाएँगे। अब मैं अपने जो खड़े मसालों का पाउडर बना के तैयार किया था, उसे इसमें डाल देंगे। अब हम इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अब मैं अपने चिकन दो प्याजा में एक कप पानी डाल दूँगी, जिससे हमारे मसाले नीचे लगे नहीं तली में। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिलाते हुए पकाएँगे। अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी और इसे ढक करके पकने दूँगी।
मैंने यहाँ पे धनिया की पत्ती कट करके रखी हुई है। अब हम इसे भी अपने चिकन दो प्याज़ा में डाल देंगे। अब मैं अपने चिकन दो प्याज़ा को थोड़ी देर ढक करके पकने दूँगी। हमारा चिकन दो प्याज़ा बनके तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करें।